तो दोस्तों, इस वीडियो में हम पूरा जो जितने भी आईसी हमने देखे laptop और डेस्कटॉप के, वो ICs के बारे में यहाँ पे हम डिटेल में उसको देखेंगे, रियल शेप में वो कैसे दिखते हैं। आपने अब तक तो स्लाइड में सब देखे होंगे। तो इस वीडियो में आपको इस आईसीओ की पहचान रियल शेप कैसी होती है मैं आपको यहाँ पे दिखाने की कोशिश करता हूँ दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, पहला जो आईसी होता है वो आता है हमारा बायस आईसी। तो बायस आईसी में ये laptop के बोर्ड के अंदर कहाँ पे लगा रखा है, तो देखिए दोस्तों, ये आप अब देख रहे हो यहाँ पे, तो ये जो है अपना बायस आईसी। देखिए दोस्तों, ये आठ पिन का आईसी होता है, ये बायस आईसी है आठ पिन का। तो देखो ये जो आईसी है इस तरीके से आपको अलग-अलग बोर्डों में देखने के लिए मिलेंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों, इस laptop के बोर्ड में भी देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये बड़ा वाला आठ आईसी, आठ पिन का आईसी मिलेगा देखने के लिए। तो देखिए यहाँ पे आठ पिन का मॉसफेट भी है, बट इसके इससे बड़ा कौन सा है दोस्तों, यहाँ पे ये आप देख रहे हो, तो इससे बड़ा ये मॉसफेट से बड़ा कौन है, ये है। तो ये आठ पिन का सबसे बड़ा, ये आठ पिन का आपको देख लेना है, ये होता है बायस आईसी। इसको हम इस तरीके से पहचान करेंगे दोस्तों। तो नेक्स्ट जो आईसी है हमारा वो है हमारा ये sio ic. देखिए दोस्तों, अब इस motherboard में आपको दिखाता हूँ, ये जो दिख रहा है आपको, देखो सबसे बड़ा आईसी होता है ये अपने डेस्कटॉप laptop बोर्ड में, और ये आठ ऐसे 128 पिन का ये आईसी होता है दोस्तों। ये कितने पिन का रहता है, टोटल 128 पिन का। इस तरीके से आपको आईसी आपको laptop और डेस्कटॉप बोर्ड में देखने के लिए मिलेगा। <coughs> ये ज़्यादातर E N E company, I T company और विन ये S M S C company, ये सब कंपनी है, ये आईसी को क्या करती है, मैन्युफैक्चरिंग करती है दोस्तों। तो ये डेस्कटॉप बोर्ड में भी हम देखते हैं दोस्तों, ये देखिए ये बड़ा वाला सबसे दिख रहा है, ये 128 पिन का आपको ये एस I Y C आपके laptop सॉरी डेस्कटॉप बोर्ड में इस तरीके से विनबॉर्न कंपनी ने बनाया। देखो दोस्तों ये, तो इस तरीके से आपको ये आपको फाइंड आउट कर लेना है आपके motherboard में दोस्तों। नेक्स्ट जो आईसी है वो है हमारा V R M I C. तो V R M I C कैसे ढूंढेंगे दोस्तों, हमने देखा था स्लाइड में, हमें सी पी यू का स्लॉट देखना है दोस्तों। ये क्या है हमारा सी पी यू का स्लॉट है। तो इस सी पी यू के स्लॉट के साइड में या फिर आजू बाजू में हमें उसको ढूंढना है। ये भी पीछे का एरिया क्या हो गया, इस सी पी यू का ही है। <coughs> तो देखिए सी पी यू के साइड में ये जो लगा रखा है हमें, ये जो आप दिख रहे हैं, तो ये हमें, ये क्या है हमारा V R M I C दोस्तों, जो सी पी यू के साइड में आपको मिलेगा। तो इस तरीके से हमें उसको फाइंड आउट करना है। तो ये भी बोर्ड में देखिए दोस्तों, ये देख laptop का ही बोर्ड है, तो इसके साइड में भी ये देखो ये सी पी यू है हमारा। तो उसके साइड में हम देखेंगे कि देखिए ये जो आईसी दिख रहा है आपको इसके साइड में, तो ये है हमारा V R M I C. देखिए दोस्तों इस तरीके से सीपीयू के साइड में है ये V R M I C, इस तरीके से हमें उसको <coughs> खोजना है। तो नेक्स्ट जो आईसी है वो दोस्तों हमारा वो है हमारा ram IC. अब ram IC को कैसे रैम स्लॉट हमें देखना पड़ेगा, बराबर। तो रैम स्लॉट के साइड में हम इस ram IC को देखेंगे। अब देखिए ये रैम स्लॉट है, तो उसी के पीछे के साइड में या फिर उसके साइड में आजू बाजू में हमें क्या मिलेगा, देखो ये रैम स्लॉट है यहाँ पे, तो उसके साइड में पीछे के साइड में देखिए यहाँ पे एक आईसी दिख रहा है दोस्तों, तो ये है हमारा ram IC. देखिए एकदम बारीक से दिखाता हूँ मैं यहाँ पे जूम करके, ये जो दिख रहा है आपको ये क्या है हमारा ram IC. तो आपको ऐसे पहचानने की कोशिश करनी है दोस्तों अपने अपने motherboard में। तो ये रैम स्लॉट ढूंढना है, उसी के साइड में उसको लगाया जाता है दोस्तों। देखिए ये अब ये रैम स्लॉट है ना, यहाँ पर रैम स्लॉट है इस motherboard में, तो यहाँ पे देखिए आपको ये दिख रहा होगा, देखो यहाँ पे एक कॉइल है, उसके साइड में ये ram IC है, इसके साइड में ram IC. <coughs> पर दोस्तों यहाँ पे देखिए इस motherboard में आपको दो आईसी देखने के लिए मिलेंगे। तो इसमें पहचान कैसी करनी है, अब जैसे यहाँ पर कंफ्यूजन हो रहा है आपको दो आईसी है रैम स्लॉट के साइड में, तो आपको कंफ्यूजन हो रहा है, तो आप क्या करेंगे, जब हम स्कीमेटिक इसका डाउनलोड करेंगे डायग्राम, तो उसमें इस, इस दोनों आईसी का नंबर डालेंगे, उस टाइम हमें पता चलेगा कि इसमें से Real IC रैम का कौन सा है और उसको हम पहचान लेंगे दोस्तों। ठीक है, तो ये तो हम क्या करते हैं, ये रैम के स्लॉट में ही ये लगाया जाता है ज़्यादातर, हम इस हिसाब से उसको देख लेना है दोस्तों। और जहाँ पे आपको कंफ्यूजन होए कि ये दो लगे तो इसमें से कौन सा होगा, तो आपको उसको स्कीमेटिक डाउनलोड करके हम आगे के वीडियोस में वो देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट जो आईसी है वो है दोस्तों sound IC. अब देखिए दोस्तों, हमें इस motherboard में, कोई भी motherboard में हमें ये पोर्ट देख लेना है दोस्तों। ये देखिए ये साउंड का पोर्ट है ना, देखिए तो ये साउंड पोर्ट हमें देख लेना है, ऐसा ऑडियो पोर्ट हमें देख लेना है, और उसी के साइड में ये लगा रहेगा। देखो दोस्तों ये जो दिख रहा है आपको ये वाला, तो ये हमारा sound IC, ये ऑडियो पोर्ट और इसके साइड में ऑडियो आईसी। ठीक है, तो इस तरीके से हमें उसको देखना है दोस्तों। उसके बाद हम देखेंगे दोस्तों lan IC, जैसे लैन पोर्ट देखना है हमें, <coughs> और इन लैन पोर्ट के साइड में हमें देखना है, देखो इस लैन पोर्ट के साइड में ये lan IC आपको यहाँ पे लगाया है, तो इस तरीके से। और इसके lan IC के साइड में क्या रहेगा दोस्तों, मैंने बोला था आपको कि एक क्रिस्टल रहेगा। देखो यहाँ पे ये lan IC है और इसके साइड में एक ये क्रिस्टल लगा है। यहाँ पे देखिए आप वाई लिखा है, देखो आप एकदम बारीक से दिखा रहा हूँ मैं, यहाँ पे वाई लिखा है ना, तो ये क्या हो गया अपना क्रिस्टल है। तो ये लैन पोर्ट, ये lan IC और लैन के साइड में क्रिस्टल, इस तरीके से मैंने आपको दिखाया है। तो आप अलग-अलग बोर्डों में आपको इस तरीके से उसको पहचानना है दोस्तों।
अब जो नेक्स्ट आईसी मैं दिखाने जा रहा हूँ दोस्तों, वो है आपका साउथ ब्रिज है, नॉर्थ ब्रिज है और क्लॉक आईसी है। अब आजकल के motherboard मैंने मैं बोला कि नॉर्थ ब्रिज, साउथ ब्रिज और क्लॉक आईसी आते नहीं है, तो उसके बदले में कौन से आईसी आते हैं दोस्तों, वो आता है ये pch आईसी दोस्तों। देखिए ये जो दिख रहा है आपको, ये है हमारा pch आईसी। तो यहाँ पे आपको ना नॉर्थ ब्रिज मिलेगा, ना साउथ ब्रिज मिलेगा, ना क्लॉक आईसी मिलेगा। आपको क्या मिलेगा, एक ही आईसी मिलेगा, ये जो मिलेगा आपको pch आईसी वहाँ पे मिलेगा दोस्तों। तो आपको नॉर्थ ब्रिज, साउथ ब्रिज और क्लॉक आईसी को भूल जाना है, बट उसके काम आपको याद रखने हैं दोस्तों, जो मैं आपको बोला, क्योंकि वो, वो क्या करते हैं, इस आईसी के अंदर से वर्किंग कर रहे हैं। आप इस तरीके से आप उसको ध्यान में रखना है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आता है, वो आता है हमारा ये soc ic. देखिए इस बोर्ड में ये जो आप दिख रहे हैं, ये laptop का बोर्ड है। अब इसमें आपको ये जो आईसी दिख रहा है, ये आपका pch आईसी नहीं है, क्योंकि इसके साइड में क्या लगे रखे हैं, ये देखिए आप, ये मैंने बोला था ना, इसके साइड में चार चिप है, तो ये चार चिप है और ये क्या है, एक ईएमडी का आईसी है। मतलब ये क्या हो गया दोस्तों, ये हमारा ग्राफिक्स आईसी है। ये जो है हमारा ग्राफिक्स आईसी, जो आपको pch के जैसा ही दिखेगा, पर हमें ध्यान रखना है कि उसके साइड में ये चिप अगर रहेगी तो ये क्या हो गया हमारा, ये हो गया हमारा ग्राफिक्स आईसी। अब हम जो दिख रहे थे दोस्तों, ये soc ic देखो, ये है हमारा ये soc, या फिर हम बोलेंगे इसको सीपीयू आईसी हमारा। तो इसके अंदर ये क्या है हमारी, ये जो है pch की चिप है और एक क्या है हमारी सीपीयू की चिप है। तो इस तरीके से हमें इस pch को हमारे laptop बोर्ड के अंदर आपको पहचानना है। देखिए दोस्तों, इस तरीके से ये motherboard के अंदर दिखेगा। अब इस laptop के अंदर आपको pch नहीं दिखने के लिए मिलेगा। देखो दोस्तों, उल्टा भी किया मैंने तो कहीं पे भी pch नहीं है, इस साइड में किया तो कहीं पे भी pch नहीं है। ये जो है ये है ग्राफिक्स आईसी और ये जो है हमारा soc, इसके अंदर आपके सभी आईसी क्या हो गए, इसमें माइग्रेट हो गए दोस्तों। तो आजकल के लेटेस्ट laptop बहुत ज़्यादा सिंपल होते हैं दोस्तों रिपेयर करने के लिए। आपको वहाँ पे <coughs> पहले तो बहुत सारे आईसी आते थे, अभी के laptop में आईसी आते नहीं है, बहुत कम आते हैं और बहुत ही ज़्यादा सिंपल। अगर आप डायग्राम वगैरह स्कीमेटिक वगैरह आप सीखेंगे आगे जाके तो बहुत अच्छे से आप इसको रीड कर पाओगे दोस्तों। अब जो नेक्स्ट आईसी दिखाने जा रहा हूँ दोस्तों, वो है हमारा stepdown ic, जो कि laptop के बोर्ड में ही लगाए रखा है। देखो दोस्तों, तो हमें देखना है कि कोई आईसी के साइड में दो कॉइल है क्या। अब देखो मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, तो इस आईसी के साइड में क्या है, दो कॉइल है। तो ये है हमारा दोस्तों stepdown ic. देखो इस तरीके से ये है हमारा stepdown ic. और इसके पीछे के एरिया में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको इसके चार मॉस्फेट, आपने मैंने बोला था चार मॉस्फेट भी रहेंगे।
तो देखो दोस्तों, ये दो मॉसफेट और ये दो मॉसफेट, और इसी के पीछे के साइड में क्या है दोस्तों, ये आईसी लगा रखा है। तो मतलब क्या हो गया, laptop में सेक्शन कैसा होता है, ये भी उसका सेक्शन और इसके पीछे का भी क्या है, इसी का सेक्शन, इसी आईसी का सेक्शन होता है। इस तरीके से हमें देख लेना है दोस्तों। नेक्स्ट जो आईसी है दोस्तों यहाँ पे हम देखेंगे वो है charging ic. देखिए दोस्तों, ये चार्जिंग कनेक्टर है हमारा, ठीक है। तो इस चार्जिंग कनेक्टर के साइड में ये आईसी हमने अभी देखा था। तो ये आईसी क्या है हमारा, तो Stepdown ic है, क्योंकि इसके साइड में दो कॉइल है। तो हम charging ic को कहाँ पे ढूंढेंगे, इसी के साइड में आप देखो दोस्तों, यहाँ पे ये है हमारा charging ic, ठीक है। तो ये इस बैटरी कनेक्टर के साइड में है, तो इसीलिए हमने क्या बोला इसको, ज़्यादातर संभावना इसी की है 99% तो यही charging ic है। अगर हमें डाउट लगता है कि ये charging ic है या कोई दूसरा आईसी, तो हमें इसका नंबर देखिए दोस्तों, इस तरीके से इसका नंबर यहाँ पे लिखा है, वो है यू, देखिए आप यहाँ पर देख रहे हो यू सिक्स थाउजेंड. तो इस तरीके से ये जो यू, यू फाइव थाउजेंड है, सॉरी। तो ये जो आईसी का नंबर हम क्या करेंगे, स्कीमेटिक डायग्राम में डालेंगे, और स्कीमेटिक डायग्राम में डालने के बाद हम क्या करेंगे, उसको ट्रेस करेंगे कि ये कौन सा आईसी है, हमारा चार्जिंग है या स्टेप डाउन है या वीआरएम है या रैम है। हमारा ये आईसी अलग-अलग बोर्डों में क्या होता है दोस्तों, अलग-अलग लोकेशन पे लगा रहता है। तो ज़्यादातर कौन से लोकेशन में इन बोर्डों के अंदर, देखिए दोस्तों ये सब बोर्ड्स है, तो ऐसे बोर्ड्स के अंदर ये आईसी लगे रहते हैं। तो मैंने आपको जो स्लाइड्स में दिखाया है तो वही आप उसको ध्यान में रखना। 99% आपको ये जो मैंने आपको स्लाइड्स में दिखाया आपको वहीं पे आईसी मिलेंगे दोस्तों। एक परसेंट ये ऐसा होगा कि आपको थोड़ा बहुत उसमें चेंजेस मिलेगा जो कि नए laptop के अंदर थोड़े से होते हैं दोस्तों। तो दोस्त-, दोस्तों इस वीडियो में आपको सभी आईसी दिखाने की कोशिश की है। आप इस वीडियो को दोबारा देखना है, बार-बार देखना है, और इससे पहले जो मैंने स्लाइड्स आपको दिखाए वो स्लाइड आपको रीड करने हैं दोस्तों, ताकि आपको ये सब आईसी याद हो जाए, उसके वर्किंग्स वगैरह याद हो जाए दोस्तों। धन्यवाद।